maharashtra में चल रहे सियासी घमासान के बीच में शिवसेना के बागी विधायक एकनाथ शिंदे ने एक बार फिर से दोस्तों Uddhav thackeray पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट में बाला साहेब ठाकरे के सिद्धांतों की याद दिलाते हुए mumbai बम विस्फोट और दाऊद इब्राहिम से जुड़े लोगों को शिवसेना से मिल रहे समर्थन पर सवाल खड़े किए हैं। इसी के साथ में एकनाथ शिंदे के मनसे प्रमुख राज ठाकरे से भी जानकारी आ रही है। एकनाथ शिंदे ने अपने ट्वीट में लिखा कि mumbai बम ब्लास्ट में निर्दोषों की हत्या करने वाले और दाऊद इब्राहिम से रिश्ता रखने वालों को हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे की शिवसेना कैसे समर्थन कर सकती है। यहां पर दोस्तों Nawab Malik का जिक्र किया जा रहा है क्योंकि बार-बार कहने के बावजूद भी मलिक से इस्तीफा नहीं लिया गया। उन्होंने ट्वीट किया कि हमने अपने कदम इसी की खिलाफत में उठाए हैं, अगर हमें मौत भी आती है तो कोई दिक्कत नहीं। अपने इस ट्वीट में एकनाथ शिंदे ने संजय राउत को भी दोस्तों टैग किया है, साथ ही में शिवसैनिक का हैशटैग भी दिया है। एकनाथ के इस ट्वीट को संजय राउत के बागी विधायकों को दी जा रही मौत और हिंसा की धमकियों का जवाब माना जा रहा है। तो सीधे तौर पर जो है कहीं ना कहीं ये सरकार गिरने की एक बड़ी वजह अब Nawab Malik बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। एकनाथ शिंदे ने सीधे तौर पर सोशल मीडिया पर मोर्चा खोलते हुए कहा है कि जो कि हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे हुआ करते थे कि mumbai बॉम्ब ब्लास्ट का जो आरोपी है दरअसल दाऊद इब्राहिम, उसका समर्थन करने के लिए शिवसेना कैसे सड़कों पर उतर सकती है, कैसे एक मंत्री जो कि Nawab Malik ने मंत्रिमंडल से अभी तक बेदखल नहीं किया गया, तो इस वजह से शिवसैनिकों को बगावत करनी पड़ी। तो कहीं ना कहीं Uddhav thackeray की बर्बादी के पीछे दोस्तों Nawab Malik का बड़ा हाथ जो है एक तरीके से ये वजह दरअसल बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। बहरहाल जो एकनाथ शिंदे ने Uddhav thackeray पर करारा हमला किया और कहा है कि जो नेता जो है जिनके कहीं ना कहीं कनेक्शंस निकल करके सामने आ रहे हैं, दाऊद इब्राहिम से रिश्ते निकल करके सामने आ रहे हैं, ऐसे नेताओं के समर्थन करने वाली शिवसेना कभी नहीं हो सकती। बहरहाल जो करारा हमला बोला, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड पर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।